Congress के वरिष्ठ नेता और पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने BJP और बजरंगदल पर हमला बोलते हुए एक बार फिर विवादित बयान दिया है। दिग्गी ने कहा कि ऐसे कुछ लोग जो बजरंगदल और BJP के पदाधिकारी थे और आज भी हैं, वो I S I के लिए जासूसी करते हैं। देखिए एक खास रिपोर्ट। अपने बयानों से हमेशा सुर्खियों में रहने वाले कांग्रेस के दिग्गज नेता और पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने BJP और बजरंगदल पर गंभीर आरोप लगाए हैं। दिग्विजय का कहना है कि ऐसे कुछ जो बजरंगदल और BJP के पदाधिकारी थे, आज भी हैं, I S I के लिए जासूसी करते हुए पकड़े गए थे, उनकी जमानत हो गई, उन पर मुकदमा चलना चाहिए, देशद्रोह का मुकदमा चलना चाहिए।
I S I के लिए मैंने पिछली बार भी कहा था, उसका बड़ा चुभी लोगों को, जिनको चुभना भी चाहिए, ऐसे कुछ लोग जो कि बजरंगदल, कुछ लोग और भाजपा के पदाधिकारी थे और आज भी हैं, I S I के लिए जासूसी करते पकड़े गए थे, उनकी जमानतें हो गई भाजपा के राज में। वो कैंसिलेशन होना चाहिए, उन पर मुकदमा पूरा चलना चाहिए, देशद्रोह का मुकदमा चलना चाहिए। एक तरफ
gwalior में मीडिया से चर्चा के दौरान दिग्विजय ने आगे कहा कि एक तरफ भारतीय जनता पार्टी पाकिस्तान के खिलाफ लड़ने के लिए रोज हमें राष्ट्रवाद का संदेश देती है, ये कैसा राष्ट्रवाद है कि उन्हीं के लोग I S I से पैसा लेकर भारत के लिए जासूसी करें? इसका स्पष्टीकरण उनको देना चाहिए।
चाहिए, एक तरफ भारतीय जनता पार्टी पाकिस्तान के खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए रोज हमें राष्ट्रवाद का वे संदेश देते हैं, और ये कैसा राष्ट्रवाद है कि उन्हीं के लोग I S I के लिए पैसा लेकर, उनसे पैसा लेकर भारत के लिए जासूसी करें, इसका स्पष्टीकरण उनको देना चाहिए।
वहीं दिग्विजय सिंह ने व्यापम में कई लोगों को क्लीन चिट मिलने पर भी सवाल उठाए और कहा कि भाजपा सरकार में पूर्व मंत्री लक्ष्मीकांत शर्मा को व्यापम घोटाले में जेल जाना पड़ा था। व्यापम घोटाले के मुख्य सूत्रधार नितिन महेंद्र को सी बी आई ने जांच में क्लीन चिट दे दी, इसलिए सी बी आई जांच पर शुरू से सवाल उठ रहे हैं।
जिसमें मुख्यमंत्री से लेकर मंत्रीगण सब उसमें शामिल थे। ये मसला जो है हनी ट्रैप का मसला, ये नहीं कहा जा सकता कि शासन द्वारा प्रायोजित था, इसमें फर्क है। ऐसा है, न्यायालय पे हम लोगों को जब भरोसा नहीं होता तो अपील में जाते हैं, जाते ही नहीं जाते हैं तो अपील करेंगे। न्यायालय पे भरोसा है, उस फैसले पे भरोसा सहमति नहीं है। न्यायालय पे मुझे पूरा भरोसा है जी।
मैं राज्य सरकार से कहूंगा अपील करें, अगर वो नहीं करेंगे तो मैं करूंगा।
हनी ट्रैप मामले में कुछ कांग्रेसी नेताओं के भी नाम उभर के आ रहे हैं, क्या वो डिस्क्लोज होंगे?
ऐसा है, आपके पास है तो वहां के जो हमारी एस I T बनी हुई है, आप जाके नाम दे दीजिए, आपके पास जानकारी हो तो। देखिए, बात यह सब सबसे बड़ा भ्रष्टाचार का प्रकरण इस देश में व्यापक रहा है, उसकी तुलना हनी ट्रैप से नहीं की जा सकती।
कुल मिलाकर दिग्विजय सिंह gwalior में बयानों के तीखे तीर चलाते नजर आए। दिग्गी राजा ने कश्मीर, गोडसे, बजरंगदल और बाढ़ राहत के मसलों पर BJP पर जमकर निशाना साधा। Bureau report, M P news, Gwalior.